नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी धमाकेदार Strategy जिसको आप यूज़ कर सकते हो इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए। जो व्यूअर्स ऑनलाइन चार्टिंग करते हैं, यानी कि पूरा दिन मार्केट के सामने रहते हैं और अपनी खुद की एनालिसिस करके ट्रेड्स बनाते हैं, उन सब लोगों के लिए ये वीडियो आज का रहने वाला है। तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप चार्टिंग करते हो तो कैसे आप कैंडल स्टिक्स को रिकॉग्नाइज करके प्राइस एक्शन यूज़ कर सकते हो और ब्रेकआउट फाइंड कर सकते हो और उस ब्रेकआउट के थ्रू आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो और Strategy बहुत ज़्यादा बार काम करती है, यानी कि बहुत लिमिटेड केसेस होंगे जहां पर आपको स्टॉप लॉस देखने को मिलेगा, क्योंकि उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ यही होगा कि उस दिन मूवमेंट ज़्यादा नहीं हुआ होगा। और ज़्यादातर केसेस में बहुत ही ज़्यादा सटीक बैठती है Strategy. जैसे आप निफ्टी के ट्रेडर हैं तो 50 पॉइंट अगर निफ्टी के डेली लेना चाहते हैं, बहुत आराम से आप इस Strategy के थ्रू ले सकते हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग रहेगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखें और वीडियो चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम इस चैनल पर आपको ऐसे ही अलग-अलग रोमांचक वीडियोस बनाकर देने वाले हैं जिसमें कि आपको बहुत ही ज़्यादा मार्केट के बारे में एनालिसिस करने का और एनालिसिस को समझने का, टेक्निकल एनालिसिस को समझने का मौका मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, मार्केट का ओपनिंग टाइम होता है नौ बज के पंद्रह मिनट, यानी कि सवा नौ बजे आपकी एनएससी की मार्केट ओपन होती है। तो सबसे पहले आपको आधे घंटे तक कुछ नहीं करना, आपको चाय की चुस्की लेनी है और उसके बाद आपको मार्केट में आना है। कम से कम आपको इंतज़ार करना है कि पूरे दिन की 10 कैंडल बन चुकी हों, और वो इसलिए दोस्तों क्योंकि पहले ही जो स्टार्टिंग का टाइम होता है वहाँ पर मार्केट न्यूज़ बेस्ड चलती है। जो ग्लोबल चेंजेस आए होते हैं पिछले दिन में मार्केट में, उसके हिसाब से मार्केट मूव करती है और एक ट्रेंड पकड़ने की कोशिश करती है। तो कम से कम आधा घंटा लग जाता है इस चीज़ को करने में, और उसके बाद 10-15 मिनट और आपको वेट करना है और आपको एटलीस्ट 10 कैंडल तक वेट करना है। इस Strategy का नाम भी 10 कैंडल Strategy है दोस्तों, और 10 कैंडल ब्रेकआउट Strategy हम इसको कहते हैं। अब इसमें हमें करना क्या होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे जो आपको प्लेटफॉर्म दिखाई दे रहा है आपकी स्क्रीन पर, यह है मेटा ट्रेडर 4। तो मेटा ट्रेडर 4 में हमने यहाँ पर 10 कैंडल यूज़ किया। और एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, मेटा ट्रेडर 4 को हम क्यों यूज़ करते हैं, उसकी वजह ये है दोस्तों क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ एलटीपी का डेटा आता है, यानी कि एलटीपी यानी लास्ट ट्रेडेड प्राइस का डेटा आता है। तो कई बार क्या होता है कि जब हम ब्रोकर के प्लेटफॉर्म पे चार्ट्स देखते हैं या ट्रेडिंग व्यू देखते हैं और कोई चार्ट देखते हैं जिसमें कि ब्रोकर का डायरेक्ट डेटा आता है, उसमें क्या होता है कि जो स्पाइक्स होती हैं वो इंक्लूडेड होती हैं, यानी कि कुछ ऐसे प्राइसेस इंक्लूडेड होते हैं जिन पे ट्रेड नहीं हुआ होता लेकिन वो चार्ट में दिख रहे होते हैं। तो ऐसे जो प्राइस हैं वो हमारे काम के नहीं है, जहां पर लास्ट ट्रेड हुआ है वो हमारे काम का होता है अगर आप टेक्निकल एनालिसिस की बात करो तो। तो अब यहाँ पे क्या है कि हमें क्या करना होगा, स्ट्रेटजी में 10 कैंडल का वेट करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो अब यहाँ पे आप काउंट कर सकते हो one two three four five six seven eight nine ten, tenth candle है ये ग्रीन वाली कैंडल, ठीक है। इसके अगली कैंडल पे मैं एक लाइन लगा देता हूँ ताकि आपको मैं समझा पाऊँ, ठीक है। तो इससे पहले की जितनी भी कैंडल्स हैं वो हैं आपकी टेन कैंडल्स, आप काउंट कर सकते हो। और ये चार्ट मैंने लिया है दोस्तों पाँच मिनट का, ठीक है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, आपको पाँच मिनट का चार्ट लेना है ज़्यादा से ज़्यादा, उससे आगे नहीं जाना। क्यों नहीं जाना, उसकी वजह यह है कि जो एनएससी की मार्केट है, जो निफ्टी बैंक निफ्टी की मार्केट है, वो ज़्यादा टाइम तक चलती नहीं है। अगर आप पंद्रह मिनट की दस कैंडल लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाएगा और फिर आपको जो है ना प्रॉपर जो क्या बोलते हैं उसको ब्रेकआउट वो नहीं मिलेगा। तो जल्दी से हमें ब्रेकआउट भी चाहिए और मार्केट की स्टेबल होने का वेट भी करना है। तो इसके लिए हम पैंतालीस मिनट से पचास मिनट के आसपास यहाँ पर रुक रहे हैं। अब क्या करना है हमें, हमें हायर हाई और लोअर लो को मिलाना है, ठीक है। हायर हाई और लोअर लो के बारे में मैं आपको इधर से बताता हूँ। देखो यहाँ पर जब आप चार्ट बनाते हो तो आपको यहाँ पे लाइन चार्ट में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि एक हाई ये बना है उस पीरियड का, एक हाई ये बना है उस पीरियड का। ऐसे अगर लो की बात करें तो एक लो ये है और एक लो ये है यहाँ पे, तो इन दोनों को हमें मिलाना है, ठीक है। इन दोनों को हम कैसे मिलाएंगे, इन दोनों को हम मिलाएंगे यहाँ से। ये जो पहली कैंडल है, ठीक है, इसमें हम इस तरीके से ट्रेंड को यहाँ पे मिलाएंगे। और, और मैं अब यहाँ पे इसको इधर से क्यों मिला रहा हूँ उसकी वजह आप लाइन चार्ट में देख सकते हो, ठीक है। लाइन चार्ट में आपको जो हाई मिल रहा है देखने को वो अप्रोक्स इधर है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको मिला रहे हैं। तो ये यहाँ पर हमने हायर हाई को मिला दिया, अब हम लोअर लो को मिलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने मिला दिया दो, यहाँ पर जो लो है उनको मिला दिया, जो नियरेस्ट हाईएस्ट लो है उनको, और ऊपर के हायर हाइज को मिला दिया। तो अब मिलाने के बाद मुझे एक यहाँ पर पॉइंट मिल रहा है जहां पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं आपस में दोनों लाइनें। ये लाइन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये हमारा पिवट पॉइंट है एज पर प्राइस एक्शन। अब इस प्राइस के अगर ऊपर मार्केट जाती है तो आपका बुलिश ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा और इस पॉइंट के नीचे आपको बियरिश ट्रेंड मिलेगा। तो करना क्या है आपको, दस कैंडल के बाद जो भी कैंडल आपकी इस प्राइस के ऊपर यहाँ पर, यहाँ पर इसके बाद अब देखो यहाँ पे एक कैंडल है, ये जो कैंडल आप देख रहे हो ग्रीन वाली, ये कैंडल क्या है, ये कैंडल इस चैनल के बाहर है। ये जो ट्रायंगल अभी बना है इसके अंदर हमें कोई ट्रेड नहीं लेना है। ये जो ट्रायंगल है इसके अंदर हमें कोई ट्रेड नहीं लेना, हमें वेट करना है कि कोई कैंडल इसके बाहर आती है और इसको टच ना करे। जैसे ये वाली कैंडल है, ये वाली कैंडल की क्लोजिंग पे हमें यहाँ से ट्रेड लेना है और यहाँ से हम ट्रेड ले सकते हैं। और हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा दोस्तों, ये हमारा स्टॉप लॉस होगा और टारगेट क्या होगा, 50 पॉइंट्स मान लो आपको टारगेट्स लेना है तो यहाँ पे आप देखोगे आराम से इस कैंडल के लो पे आके आपको 49 टू 50 पॉइंट्स का प्रॉफिट मिल चुका है, ठीक है। तो ऐसे ही अब, अब अगर अगले दिन की बात करें, ये अगला दिन है, ठीक है। अगले दिन भी मैंने जैसे आपको बताया कि आपको करना क्या है, आपको 10 कैंडल का वेट करना है, तीन तीन छः तीन नौ और एक दस। ये रेड वाली जो कैंडल है ये हमारी दसवीं कैंडल है। अब हम अगली कैंडल पे, इससे अगली कैंडल पे यहाँ पे लगा दिया हमने लाइन। अब क्या करना है, सेम वही करना है हमें। अब यहाँ पर एक नया नया चीज़ आपको देखने को मिलेगा कि अगर हम इस तरीके से मिलाते हैं तो यहाँ पर हमारे को कोई भी क्रॉस पॉइंट नहीं मिल रहा। तो हमें क्रॉस पॉइंट के लिए क्या करना होगा, हमें फिर अगले, इससे अगले हायर हाइज पे और लोअर हाइज पे जाना होगा, ठीक है। इस तरीके से हमको फिर से ट्रेंड लाइन को मिला देना है, ये वाली ट्रेंड लाइन और ये वाली ट्रेंड लाइन को मिला दिया हमने। अब हमको एक क्रॉस पॉइंट मिल गया, ये क्रॉस पॉइंट हमारे लिए पिवट का काम करेगा और इस क्रॉस पॉइंट के ऊपर मार्केट ऊपर और इसके नीचे मार्केट नीचे जाएगी। आगे आने वाले टाइम में मूवमेंट में क्या हुआ वो आपको आराम से देखने को मिल रहा है। हम अगर हमें सेल करना है तो हम इस वाली कैंडल के क्लोजिंग पे सेल करेंगे और हम वेट करेंगे मार्केट इस कैंडल के, इस लाइन के ऊपर अगर क्लोज करती है तो हम एग्जिट करेंगे, अदरवाइज हम टारगेट की तरफ जाएंगे जो 50 पॉइंट्स का टारगेट है। और इस केस में अगर हम स्टॉप लॉस की बात करेंगे तो दोस्तों हमारा स्टॉप लॉस सिर्फ 20-25 पॉइंट के आसपास है और टारगेट हमें 25 यहाँ पे 50 पॉइंट्स का आराम से मिल जाएगा। अब उससे पिछले दिन पे जाते हैं, ये उससे पिछले दिन का चार्ट है दोस्तों। हम यहाँ पे फिर से वही करेंगे, कैलकुलेट करेंगे 10 कैंडल। यहाँ पे ये रेड वाली कैंडल जो है वो दस है, 10वीं कैंडल है। इससे अगली कैंडल पे मैं जाऊंगा और ये मैंने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, वही सेम चीज़ करनी है हमें। यहाँ पर हम, क्योंकि ये नीचे जा रहा है तो हम यहाँ पर लोअर हाइज को मिलाएंगे और उसके बाद नीचे यहाँ पर जो है हम इस तरीके से इसको मिलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मिलाने के बाद हमें यहाँ पे एक क्रॉस पॉइंट मिल गया, तो ये जो है ये हमारा पिवट हो गया। अब यानी कि इसके नीचे मार्केट जाती है तो हम सेल करेंगे, इसके ऊपर जाती है तो बाय करेंगे। अब हमें क्या करना होगा, जैसे मैंने बताया था कि कोई कैंडल इससे बाहर निकलती है, ये वाली कैंडल इससे बाहर निकली है और ये टच भी नहीं है, इससे पिछली भी नहीं है वैसे तो, ये भी नहीं है। अगर आप इस कैंडल से भी बाय करके चलते हो तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होगा 64 पॉइंट्स का और टारगेट आप देख सकते हो आगे क्या हुआ मार्केट में, ठीक है। बहुत ही सटीक एंट्री मिली हमको यहाँ पर इस तरीके से। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। अगले दिन की भी मैं बात करूं, आप जितने दिन कहेंगे मैं आपको उतने दिन दिखा सकता हूं और हर दिन आपको यही देखने को मिलेगा कि प्रॉफिटेबिलिटी आपको अच्छी खासी देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर देखो ये वाला देना है, यहाँ पे मैं बात करता हूँ, यहाँ पे देखिए तीन तीन छः तीन नौ एक दस, ये वाली कैंडल जो है वो 10वीं कैंडल है। इससे अगली कैंडल रेड वाली है, इसको मैं पॉइंट आउट कर देता हूँ। यहाँ से हमें क्या करना होगा, यहाँ से हमें इस तरीके से हायर हाइज और लोअर लोज को मिलाना होगा। तो आप ये देख सकते हो दोस्तों, इस तरीके से मैंने इसको मिला दिया। अब ये कह रहा है कि इस लाइन के ऊपर अगर मार्केट क्लोज होती है, ठीक है, ये हमारा पॉइंट आ गया। इस, इस पॉइंट के ऊपर अगर मार्केट क्लोज होती है तो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, अदरवाइज हमारा टारगेट होगा। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारा क्या हुआ, ये वाली कैंडल पे हमने ट्रेड लिया, ये वाली कैंडल के क्लोज पे हमने ट्रेड लिया और मार्केट बंद होते होते ये ऊपर गया 66 पॉइंट तक लॉस में गया और उसके बाद नीचे आके यहीं पे ऑलमोस्ट बंद हो गया। तो ज़्यादा हमको लॉस नहीं हुआ, लेकिन क्या है ना, इस दिन मूवमेंट नहीं था इतना ज़्यादा। आप देख सकते हो मूवमेंट कुछ ज़्यादा नहीं था, वो total high to low 60 points का ही मूवमेंट है, 60 टू 70 पॉइंट्स का। उससे पिछले दिन की बात करें तो दोस्तों ये आ गया। अब यहाँ पर हमें क्या करना होगा, फिर से वही काउंट करना होगा। अब यहाँ पे आप देखो ये नहीं मिल रहा, क्रॉस नहीं हो रहा, तो इसके लिए हम नए वाले ठीक है, तो नए वाले हाई से लो को मिला दिया। अब क्या है, ये वाला पॉइंट हमारा हो गया। अब ये पॉइंट जो हमारा वो है पिवट, इसके ऊपर कैंडल क्लोज होगी, जो भी यहाँ पर आप देख रहे हो रेड वाली कैंडल, इस पे हम बाय करेंगे और उसके बाद मार्केट कितना ऊपर गया वो भी आप देख सकते हो। यहाँ से लेके यहाँ तक लमसम 140 पॉइंट के आसपास का मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये देख लो, इस तरीके से मैं दिखाता हूँ। तो ये है दोस्तों, आप किसी भी दिन का चार्ट लगा सकते हो और इस तरीके से आप यूज करके देखो, आपको बेस्ट यहाँ पर जो है प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिलेगी और मिनिमम स्टॉप लॉस के साथ आप इस चीज़ को कर सकते हो। आपको अगर ट्राई करना है तो आप ट्राई कर सकते हो। MT4 पे अगर आपको ट्राई करना है तो आप MT4 पे कर सकते हो। आपके पास MT4 नहीं है तो आप हमारी वेबसाइट से MT4 परचेज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिलेंगे, उन पे कॉल करके आप MT4 का ट्रायल ले सकते हो, चेक कर सकते हो। अगर आप ट्रेडिंग व्यू या और कोई सॉफ्टवेयर यूज करते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप ये जो मैंने स्ट्रेटजी आपको बताई है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई है, इसके लिए कोई चार्जेस आपको पे नहीं करना। आप बिंद-, आप बिंदास एक बार चेक कीजिए लगाकर, पिछले 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, आधा, ए, आ, एक महीना पूरा आपको देखने को मिलेगा कि 80 टू 90% एक्यूरेसी आपको देखने को मिलेगी और प्रॉफिटेबिलिटी हाई आपको देखने को मिलेगी। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको स्ट्रेटजी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ताकि हम आपको और भी अच्छी अच्छी स्ट्रेटजी इस तरीके की बना बना के बताते रहें। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.